लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया और उसी जीत से उत्साहित akhilesh yadav की खुशी ज्यादा दिनों तक नहीं चली और उनकी खुशी पर ग्रहण उनके अपने ही नेताओं ने लगाना शुरू कर दिया। एक के बाद एक बड़े-बड़े नेता दुष्कर्म जैसे घिनौने कांड में फंसते गए और एक और नेता ने akhilesh yadav और उनकी पार्टी की तगड़ी बेइज्जती करवाई है। तो क्या कुछ है पूरी कहानी और कौन-कौन है वो नेता जिन्होंने akhilesh yadav की जमकर किरकिरी करवाई है, सब कुछ आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा खास शो कच्चा चिट्ठा।
akhilesh yadav की बढ़ी मुश्किलें, एक और नेता पर लगा दुष्कर्म का आरोप। पहले भी नेताओं की वजह से हुई फजीहत, क्या नेताओं की वजह से डूबी अखिलेश की इज्जत?
समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav की मुश्किलें उस वक्त बढ़ गई जब खबर आई कि एक और सपा नेता पर दुष्कर्म का गंभीर आरोप लगा है। जी हां, Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी के एक और नेता पर दुष्कर्म का आरोप लगा है। पूर्व प्रदेश सचिव और Mau Bar Association के पूर्व अध्यक्ष वीरेंद्र बहादुर पाल के खिलाफ दुष्कर्म के मामले में एफआईआर दर्ज हुई है। लेकिन इस मामले में नया मोड़ उस वक्त आया जब पता चला कि सपा नेता की महिला सहयोगी ने ही दुष्कर्म की धाराओं में केस दर्ज कराया है। पीड़िता का आरोप है कि वीडियो और फोटो बनाकर उसके साथ बीते एक साल से बलात्कार किया जा रहा है। Mau Bar Association के दो बार अध्यक्ष रह चुके वीरेंद्र बहादुर पाल के खिलाफ उनकी ही सहयोगी महिला ने रेप का आरोप लगाया है। इस मामले में मऊ जिला के थाना कोतवाली में धारा 115 भाग 2, 351 भाग 2, 352, 123 और 64 भाग 2 एम के तहत एफआईआर दर्ज कराई गई है। पीड़ित महिला का आरोप है कि सपा नेता ने बीते एक साल से फोटो और वीडियो बनाकर उनके साथ जबरदस्ती शारीरिक संबंध बनाए हैं।
मऊ पुलिस ने इस मामले में क्या बताया?
मऊ के सीओ अंजनी कुमार पांडे ने बताया कि एक पीड़िता ने वीरेंद्र बहादुर पाल के खिलाफ थाना कोतवाली नगर में दुष्कर्म और मारपीट के आरोप में तहरीर दी, जिसको लेकर बीते 7 सितंबर को केस दर्ज कर लिया गया है। शिकायत में महिला ने बताया कि आरोपी पेशे से अधिवक्ता है। पीड़िता का आरोप है कि बीते 6 सितंबर को उसके चेंबर पर आकर आरोपी ने मारपीट की, साथ ही पुराने मामले को उजागर न करने की धमकी भी दी। अब पुलिस इस मामले में आगे की कार्रवाई कर रही है।
योगी से गुहार लगाने के बाद दर्ज हुई एफआईआर।
वीरेंद्र बहादुर पाल स्थानीय बार एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रहे हैं। जानकारी के मुताबिक वीरेंद्र बहादुर पाल पर दुष्कर्म की शिकायत दर्ज करने के लिए महिला वकील काफी दिनों से कोशिश कर रही थी, लेकिन उसकी शिकायत दर्ज नहीं की जा रही थी। इसके बाद महिला वकील ने यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार से गुहार लगाई और अब पुलिस ने केस दर्ज कर वीरेंद्र बहादुर पाल की तलाश के लिए टीमें बनाई हैं।
भाजपा ने सपा पर साधा निशाना।
सपा नेता पर दुष्कर्म की एफआईआर दर्ज होने के बाद भाजपा ने सपा पर हमला बोला है। भाजपा प्रवक्ता समीर सिंह ने कहा कि एक और सपा नेता पर दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज किया गया है। उन्होंने कहा कि मऊ के चर्चित सीनियर वकील वीरेंद्र बहादुर पाल पर उन्हीं के सहयोगी ने दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज कराया है। मुकदमा दर्ज होने के बाद सपा नेता वीरेंद्र बहादुर पाल फरार हो गया है। ये पूरी घटना पूरे शहर में चर्चा का विषय बन गई है, जिसकी वजह से akhilesh yadav की मुसीबतें और ज्यादा बढ़ गई हैं। अब देखना होगा कि akhilesh yadav का इस मामले पर क्या बयान आता है। वैसे ये पहली बार नहीं है, अभी हाल ही में समाजवादी पार्टी के और भी नेताओं पर दुष्कर्म के आरोप लगे हैं।
अयोध्या में सपा नेता पर दुष्कर्म का आरोप।
अयोध्या प्रशासन के मुताबिक 12 साल की बच्ची से सामूहिक दुष्कर्म के अभियुक्त की बेकरी पर बुलडोजर चलाया जा चुका है। अयोध्या के जिला मजिस्ट्रेट चंद्र विजय सिंह ने बताया कि मोइद खान नाम के शख्स की बेकरी गिरा दी गई है। ये बेकरी अवैध तरीके से एक तालाब के ऊपर बनी थी। यूपी पुलिस ने 3 जुलाई को बेकरी के मालिक मोइद खान और उनके एक कर्मचारी राजू खान को एक rape case में गिरफ्तार किया था। पुलिस के अनुसार इन दिनों लोगों ने 2 महीने पहले एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म किया और इसका वीडियो भी रिकॉर्ड किया था। उत्तर प्रदेश विधानसभा में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दावा किया था कि मोइद खान का नाता समाजवादी पार्टी से है। सीएम योगी ने पीड़िता के परिवार से मुलाकात भी की थी। इस मामले में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav ने सीधे तौर पर कोई टिप्पणी नहीं की है, लेकिन एक ट्वीट में उन्होंने कुकर्त्य करने वालों का डीएनए टेस्ट करवाने की मांग की है। समाजवादी पार्टी के हैंडल से एक ट्वीट में कहा गया है कि akhilesh yadav ने अयोध्या बलात्कार के मामले में ही ये मांग की है। वहीं बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती ने इस मामले में कार्रवाई को लेकर यूपी सरकार का बचाव किया है और अखिलेश की आलोचना की है।
क्या है पूरा मामला?
ये मामला 2 महीने पुराना है। घटना उस वक्त सामने आई जब मेडिकल चेकअप के दौरान पता चला कि बच्ची गर्भवती है। उत्तर प्रदेश विधानसभा में योगी आदित्यनाथ ने दावा किया कि मोइद खान का नाता समाजवादी पार्टी से है और 12 साल की बच्ची के दुष्कर्म मामले में शामिल है। इस मामले में उत्तर प्रदेश के भदरसा से ताल्लुक रखने वाले मोइद खान और उनके सहयोगी राजू खान को उन्होंने 30 जुलाई को पूरा कलंदर इलाके से पकड़ा था। अयोध्या के एसएसपी राजकरण नैयर ने मीडिया को बताया कि वीडियो रिकॉर्डिंग के जरिए आरोपी ने पीड़िता को डराया धमकाया। उन्होंने बताया कि वीडियो के जरिए उसे डरा धमकाकर करीब 2.5 महीनों तक खान बच्ची को यौन शोषण करता रहा। उन्होंने अपने सहयोगी राज खान के साथ मिलकर इस काम को अंजाम दिया। बाद में परिवार की शिकायत के आधार पर पुलिस ने पूरा कलंदर पुलिस स्टेशन में मामले की रिपोर्ट दर्ज की और जांच शुरू कराई। रिपोर्ट के मुताबिक शिकायत में कहा गया है कि पीड़िता राजू खान के पास काम किया करती थी। ढाई महीने पहले काम खत्म करने के बाद राजू ने पीड़िता से कहा कि मोइद खान उससे मिलना चाहता है। पीड़िता के पहुंचने के बाद वहां मोइद ने उसका यौन उत्पीड़न किया और इस घटना का वीडियो रिकॉर्ड किया।
मोईद खान की बेकरी पर क्यों चला बुलडोजर?
अयोध्या के एडीएम अनिरुद्ध कुमार सिंह ने कहा कि अवैध अतिक्रमण होने की जांच के बाद ढांचों पर प्रशासन ने बुलडोजर चलाया है। अनिरुद्ध ने बताया कि अभियुक्त व्यक्ति ने सार्वजनिक तालाब, सार्वजनिक रास्ते पर अवैध अतिक्रमण करके मल्टी कॉम्प्लेक्स और बेकरी बनाई थी। यहां पर अवैध बाउंड्री बनाई जा रही थी। इसके संबंध में हमारी राजस्व टीम ने जांच की थी। प्राधिकरण और नगर निगम द्वारा विधिक कार्रवाई के बाद शनिवार को इसे गिराया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मल्टी कॉम्प्लेक्स में एक बैंक चल रहा है, हमने उसके मैनेजर से बात की है। बैंक के वहां से हटने के बाद इनको भी हमने नोटिस दिया है। अगर ये इसके बाद भी अवैध अतिक्रमण को नहीं हटाते हैं तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। इन्होंने जो जमीन पर कब्जा कर रखा हुआ है वो सड़क के किनारे की जमीन है और बाजार दर के अनुसार एक करोड़ रुपए की है। इनकी अन्य संपत्तियों को लेकर भी राजस्व टीमें गठित की गई हैं, उसकी जांच चल रही है। हम नियमित संगत कार्रवाई करेंगे। इससे एक दिन पहले पीड़िता के परिवार ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की थी, जिसके बाद बच्चे की मां ने बताया था कि सीएम ने मोइद खान की संपत्तियों की जांच कराने का भरोसा दिया है।
बीजेपी का आरोप।
यूपी बीजेपी ने अवधेश प्रसाद का वायरल वीडियो और मोइद खान के साथ उनकी कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की थी। पार्टी ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल पर आरोप लगाया कि दुष्कर्म जैसे जघन्य अपराधों के आरोपियों को राजनीतिक संरक्षण देने वाली समाजवादी पार्टी का असली चेहरा एक बार फिर देखने को मिल रहा है। पार्टी ने लिखा कि अयोध्या में नाबालिग से बलात्कार करने का आरोपी ही अखिलेश यादव के सबसे करीबी सांसद का शागिर्द है, लेकिन जब इस मुद्दे पर उनसे सवाल पूछा गया तो वो पत्रकारों को अपना राजनीतिक रसूख बताने लगे।
AkhileshYadav ने क्या कहा?
समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने सीधे तौर पर मोइद खान का नाम तो नहीं लिया था, लेकिन कहा कि मामले में सियासत ना की जाए। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा, कुकर्त्य के मामले में जिन पर भी आरोप लगा है उनका डीएनए टेस्ट कराकर इंसाफ का रास्ता निकाला जाए, ना कि केवल आरोप लगाकर सियासत की जाए। उन्होंने लिखा कि जो भी दोषी हो उसे कानून के हिसाब से पूरी सजा दी जाए, लेकिन अगर डीएनए टेस्ट के बाद आरोप झूठे साबित हों तो सरकार के संलिप्त अधिकारियों को भी न बख्शा जाए। यही न्याय की मांग है। हालांकि बाद में समाजवादी पार्टी के हैंडल से मुख्य प्रवक्ता राजेंद्र चौधरी के हवाले से एक लंबा बयान जारी किया गया था। इसमें कहा गया है कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कहा कि अयोध्या के भदरसा मामले में बिना डीएनए टेस्ट के भाजपा का आरोप दुराग्रहणपूर्ण माना जाएगा। कुकृत्य के मामले में जिन पर भी आरोप लगा है उनका डीएनए टेस्ट कराकर इंसाफ का रास्ता निकाला जाए, ना कि केवल आरोप लगाकर सियासत की जाए। जो भी दोषी हो उन्हें कानून के हिसाब से पूरी सजा दी जाए, लेकिन अगर डीएनए टेस्ट के बाद आरोप झूठे साबित हों तो सरकार के संलिप्त अधिकारियों को भी बख्शा ना जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए।
कन्नौज में नवाब सिंह के करीबी के कोल्ड स्टोरेज पर बुलडोजर एक्शन।
ऐसा ही एक मामला कन्नौज से सामने आया है, जहां सपा नेता और पूर्व ब्लॉक प्रमुख नवाब सिंह यादव पर एक नाबालिग से दुष्कर्म का आरोप लगा है। नाबालिग का आरोप है कि उसे नौकरी देने के बहाने बुलाकर उसके साथ रेप किया गया। बीते 11 अगस्त की रात पूर्व ब्लॉक प्रमुख नवाब सिंह यादव पर नाबालिग के साथ दुष्कर्म का आरोप लगा था। इस मामले में पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया था। पीड़िता का नवाब के साथ डीएनए सैंपल भी मैच हो गया है। पुलिस ने पीड़िता की बुआ को भी मामले में आरोपी बनाकर 21 अगस्त को गिरफ्तार कर लिया था। आरोपी बुआ ने बताया कि वो नवाब सिंह को 5-6 साल से जानती हैं और दोनों के बीच शारीरिक संबंध है। नवाब सिंह के करीबी के रिश्तेदार के कोल्ड स्टोरेज की अवैध दीवार को भी बुलडोजर से ढहा दिया गया है। यानी कुल मिलाकर akhilesh yadav के अपनी ही पार्टी के नेताओं की वजह से वो बुरी तरह से फंसे हुए हैं। अब देखना होगा कि आगे इस मामले में क्या कुछ एक्शन देखने को मिलता है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.